नमस्कार, Indiapost News में आपका स्वागत है। वर्तमान समय में Outsourcing और निजीकरण एक आवश्यक समस्या बनकर उभरी है। एक तरफ सरकार बड़े पैमाने पर सरकारी कंपनियों का निजीकरण करते जा रही है, तो वहीं दूसरी ओर सरकारी विभागों और संस्थाओं के काम Outsourcing और ठेकेदारों से कराने लगी है। इसके पीछे यह तर्क दिया जाता है कि इससे काम सस्ता, अच्छा और जल्दी हो जाता है, लेकिन दूसरी ओर देखा जाए तो इसके कारण सरकारी नौकरियों की संख्या में लगातार कमी, आउटसोर्स और निजी कंपनियों में आरक्षण के नियमों का पालन भी ठीक से नहीं होने के आरोप लगातार लगते रहते हैं। चलिए देखिए ये रिपोर्ट।
कैंसर की बीमारी बड़ी खतरनाक है, बड़ी गंभीर है, उससे भी ज्यादा गंभीर बीमारी बन चुकी है ये Outsourcing.
सरकार बड़े पैमाने पर सरकारी कंपनियों का विनिवेश करती जा रही है। इस साल तेईस कंपनियों को बेचने की मंजूरी दी जा चुकी है। दो हज़ार उन्नीस के पब्लिक इंटरप्राइजेस सर्वे के मुताबिक भारत में तीन सौ अड़तालीस सरकारी कंपनियां हैं। नीति आयोग ऐसी कंपनियों की लिस्ट बना रहा है जिन्हें बेचा जाना है और इससे बैंक और इंश्योरेंस कंपनियां भी शामिल हैं। एक्सपर्ट का मानना है कि अगले कुछ सालों में सरकारी कंपनियों की संख्या सिमट कर महज दो दर्जन तक रह पाएगी। ऐसा होने पर अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि obc, अनुसूचित जाति एस सी और अनुसूचित जनजाति यानी कि एस सी के उन युवाओं के सामने चुनौती खड़ी होगी जिन्हें सरकारी नौकरियों में अब तक उनचास दशमलव पाँच फीसदी तक आरक्षण मिलता था। यह एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक ग्यारह हज़ार आठ सौ चौरानवे कर्मचारी काम कर रहे थे। इनमें पिछड़ा वर्ग के दो हज़ार बयालीस, अनुसूचित जाति के उन्नीस सौ इक्कीस और सात सौ तैंतालीस अनुसूचित जनजाति के कर्मचारी थे। इनमें नब्बे फीसदी से ज्यादा भर्तियां आरक्षण के तहत हुई हैं। BJP के सहयोगी anupriya patel ने इस पर सवाल खड़ा करते हुए कहा है कि नियुक्तियों में Outsourcing के जरिए चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी हैं, उनकी भर्तियां हो रही हैं, उसमें आरक्षण का पालन नहीं हो रहा है।
कैंसर की बीमारी बड़ी खतरनाक है, बड़ी गंभीर है, उससे भी ज्यादा गंभीर बीमारी बन चुकी है ये Outsourcing, क्योंकि आरक्षण की तो कोई व्यवस्था का पालन इसमें हो ही नहीं रहा है। और ये अपना दल के लिए चिंता का विषय है। छोटी मोटी नौकरी पाने की जो गुंजाइश वंचित वर्गों के पास हुआ करती थी, अब ये Outsourcing में चतुर्थ श्रेणी की भर्ती जो कोई ठेकेदार कर रहा है, कोई एजेंसी कर रही है, तो हमारे दबे कुचले वंचित वर्ग के लोग उससे भी वंचित हो गए।
पहले तो सामाजिक व्यवस्था में वंचित थे, अब Outsourcing ने एक निचले स्तर की नौकरी से भी वंचित कर दिया। और ये अपना दल की गंभीर चिंता है और हमारी पार्टी लगातार इस बात को कह रही है कि Outsourcing में भी वंचित वर्गों के आरक्षण का नियम पालन होना चाहिए। ये चिंता गलत है क्या? गलत है क्या? सही है ना? Outsourcing में वंचित वर्गों के नुकसान हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो अपना
जबकि इस पूरे मामले पर akhilesh yadav का ये कहना है कि पुलिस सेवाओं की Outsourcing भर्ती मामले में BJP सरकार पर सवाल खड़ा किया और कहा कि केंद्र की BJP सरकार ने सेना की भर्ती में नौजवानों का भविष्य अग्निवीर योजना लाकर बर्बाद कर दिया है।
अभी तो अभी तो फौज की नौकरी चार साल की हुई है। अगर BJP वाले आ गए तो हमारे खाकी वर्दी पहनने वालों की भी नौकरी तीन साल की कर देंगे।
rahul gandhi ने इस मामले पर अपनी प्रतिक्रिया दी और rahul gandhi ने कहा कि दो हज़ार चौबीस के कांग्रेस घोषणा पत्र में भी कहा है कि आदिवासी, दलित और पिछड़े वर्ग की आबादी लगभग सत्तर फीसदी है, लेकिन अच्छी नौकरियां, अच्छे व्यवसाय और ऊंचे पदों पर उनकी भागीदारी कम है।
हिंदुस्तान में पचास परसेंट आबादी पिछड़े वर्ग की है, पंद्रह परसेंट आबादी दलितों की है, आठ परसेंट आबादी आदिवासियों की है, पंद्रह परसेंट आबादी माइनॉरिटीज की है, पांच परसेंट आबादी गरीब जनरल कास्ट की है। अगर आप इन सबको मिला दें तो नब्बे परसेंट आबादी इन लोगों की बनती है।
ఇవన్నీ మీరు కలిపితే తొంభై పర్సెంట్ జనాభా ఇప్పుడు నేను చెప్పిన కేటగిరీస్ లో వస్తారు.
मगर आप अगर हिंदुस्तान के संस्थाओं को देखो, इंस्टीट्यूशंस को देखो, बड़ी बड़ी कंपनियों को देखो, तो इनमें से आपको कोई भी उन कंपनियों में, उन इंस्टीट्यूशंस में, उन संस्थाओं में नहीं दिखाई देता।
दो हज़ार उन्नीस के पब्लिक इंटरप्राइजेज सर्वे के मुताबिक सरकारी कंपनियों में कर्मचारी की कुल संख्या पंद्रह लाख है। इसमें से दस लाख चार हजार स्थायी कर्मचारी हैं। इन नौकरियों में अनुसूचित जाति के लिए पंद्रह परसेंट, अनुसूचित जनजाति के लिए सात दशमलव पाँच फीसदी और obc के लिए सत्ताईस फीसदी आरक्षण है। सरकारी कर्मचारियां विनिवेश के बाद निजी हाथों में जाएंगी तो नौकरियों से आरक्षण की कोई गारंटी नहीं रहेगी। इससे उनचास दशमलव पाँच फीसदी भर्तियां होंगी, जिनकी संख्या करीब सात लाख हो सकती है। आरक्षण पर BJP सरकार के पांच बड़े हमले किए।
हाल ही में लैटरल एंट्री वाली नौकरियां निकली थी, इनमें आरक्षण लागू नहीं था। ओपन सीटों में दस फीसदी सवर्ण ई डब्ल्यू एस आरक्षण दे रहे हैं, जबकि निजीकरण के जरिए पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग यानी कि पी एस यू में आरक्षण खत्म करने की तैयारी में है। आरक्षण से बचने के लिए ही सरकार इन दिनों भर्तियां निकालने के बजाय कॉन्ट्रैक्ट कर्मियों से काम करा रही है, क्योंकि इसमें आरक्षण नहीं देना पड़ता है। साल उन्नीस सौ बानवे में obc आरक्षण की शुरुआत हुई, तब दो हज़ार चार तक केंद्र की सरकारी नौकरियों में उनकी भागीदारी सोलह दशमलव छह फीसदी थी। दो हज़ार चौदह आते आते अट्ठाईस दशमलव पाँच फीसदी हो गई। देश में obc जनसंख्या करीब इकतालीस फीसदी है। आरक्षण के चलते सरकारी नौकरियों में से बराबरी की ओर बढ़ रहे थे, लेकिन privatization के बाद इसकी भी गारंटी नहीं रह जाएगी। नीचे उन कंपनियों की सूची है जिनको पूरी तरह से बेच दिया गया। मई दो हज़ार चौदह से अब तक मोदी सरकार ने एक सौ इक्कीस कंपनियों की हिस्सेदारी बेच दी और दो हज़ार चौदह के बाद से आई भर्तियों का आंकड़ा जारी नहीं किया। privatization से आरक्षण को सबसे बड़ा झटका लगा है। ऑर्गेनाइज्ड प्राइवेट सेक्टर में आरक्षण को सही तरीके से कंपनियों में सिलेक्शन बोर्ड में दलित, आदिवासी, obc, महिला और अल्पसंख्यकों की बराबरी की भागीदारी सुनिश्चित करनी चाहिए। अभी उत्तर प्रदेश में outsourcing नौकरियों में आरक्षण की व्यवस्था नहीं है, पर जल्द ही इसमें reservation की घोषणा हो सकती है। यूपी सरकार उपचुनाव से पहले इन दोनों कैटेगरी की भर्तियों में आरक्षण का ऐलान कर सकती है। इसके तहत एस सी कैटेगरी के लिए इक्कीस परसेंट आरक्षण, obc कैटेगरी के लिए सत्ताईस फीसदी आरक्षण और एस टी वर्ग के लिए दो फीसदी आरक्षण तय किया जा सकता है। उत्तर प्रदेश सरकार इन दोनों तरीकों से नौकरियों पर जोर दे रही है। Bureau report, India Post News.